किसान बाईयों आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूटूब चैनल HR Farving Vlogs पे तो किसान बाईयों आज मैं गोबी में पानी लगा रहा हूँ या आप देख सकते हैं मैंने गोबी में पानी चला रख्या है मेरे बहुत से नई किसान है जो गोबी के खेती करना चाहते हैं या एक साल हुआ है या अभी नए लगाया है उन्होंने खेत गोबी का और बहुत से बाईयों को ये confusion रहती है कि जो गोबी लगाने के बाद पहला पानी है वो कितनी मातराम दे और क्या गोबी को सुका कर पानी दे या सिली सिली में पानी दे इन सभी बातों की जानकारी मैं इस वीडियो में आपको देना चाहूँगा मेरे किसान बाईयो तो शुरू करते हैं इससे पहले मैं आपको कहना चाहूँगा किसान बाइयो कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करे अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करे वीडियो को और शेयर जरूर करे मेरे किसान बाइयो तो शुरू करते हैं तो किसान भाईयो जो गोबी लगाने के बाद पहला पानी होता है उसकी मैं आपको जानकारी देता हूँ यह आप देख सकते हैं जो गोबी लगाने के बाद पहला पानी है उसको आप बिल्कुल ही कम मातरा में दे क्यारी में चैरू मेर फिरते ही अगली क्यारी में आप नाका खोल दे किसान बाईयो और ये नमी देख सकते हैं बिलकुरी अड़की-अड़की नमी होनी चाहिए जादा नमी नहीं होनी चाहिए उपर से खते सुके होए होने चाहिए अगर आप जादा नमी है तो पानी देंगे तो आपकी जो गोबी है श्यारू अच्छे से नहीं चलें गोबी अलसाई-अलसाई खड़ी रहेगी और वह गलक कर खतम हो जाएगी किसान बाईयो तो यह आप देख सकते हैं इतने सूकने पर ही आप जो है चाट का बत्तर आने पर चाट का पानी लगाएं तो यह देख सकते हैं किसान बाईयो आप अभी क्यारी में पानी फिर्या नहीं है फिरते ही मैं इस क्यारी का नाका जो है बंद करवा दूँगा यह देखी थोड़ थोड़े अभी रह रहे हैं और इस क्यारी में हम देखते हैं किसान बाईयो जो यह क्यारी है इसमें भी ए थोड़ा सा रहा हुआ है यह आप देख सकते हैं तो बिल्कुल ही पतला पाणी देना होता है मेरे किसान बाईयो गोबी में क्योंकि गोबी के जो पोध्य होते हैं नाजुक होते हैं अगर ज्यादा सील रहेगी उन में तो गड़न सलू हो जाएगी और गोबी फोर नहीं चाहिए बिल्कुल थोड़ा सा रह गया है ऐसा से देख सकते हैं किसान बाईयो पाणी फिर चुका है और बिल्कुल ही पतला पाणा पाणी मैं तो फज्ञारला ? vessel पानी होता है वह इतना ही पाणी मात्रा में स्टा पोप्सान बाईयो या आप देख सकते हैं झाल झाल